हाँ अभी नहीं पापा मुझे लगता है उन्होंने मुझे धून निकला है क्या हाँ मैंने अभी अभी होटेल के भार पुलीस की जीब देखी है देखो अभी दो तबराओं मत होट सकता है वो लोग के और काम से आयो है जो नो वाटेलू क्या करो हमें तेखो भीटा हिम्मत से काम लो हम मैं हूना तुम्हारे साथ दरवस इन एंटर्भाव थेखो अपर कोशे नहीं होगा मैं हूना थक जाओं पापा में इस तरह भागते भागते प्लीज के टम्हार अड़ो फ्रीज देखो अबत करो और तुम चिट्दाबस करों अशब कुछ बुच्पे चोड़ दो किसका फोन था गोल्डी का फोन था वो घर क्यो नहीं आ रहा रात हो गई यह दमियनती जाओ सूजा इतने तुनों से आप दोनों मुझसे क्या चुपा रहे हैं कुछ बताती क्यो नहीं मने कहा ना कुछ नहीं हुआ है जाओ सूजाओ आउसकिपिंग क्या काम है तॉलिया बदलना था सर दो मिट लगेगा नहीं चीए जाओ लेकिन सर बोलाना नहीं चीए जाओ अच्छा साबू सुबह की खाने की ट्रे दे दीजिए अगर किछन बंद हो गया तो प्रोब्लम हो जाएगी मिस्त्राबिना शेखावत तुम किरफ्तार के जाते हूँ हलो एक अच्छी खबर है टॉंग सर अभीनो शिखावत जैपूर की लोच से पकड़ा गया जब बात इब आया हम उट पहाड के नीचे है हाहा करम बीर से खावत इब के करोगे के पूलीस मेरे बेटे तक पहुंची कैसे पता नहीं सर मैंने तो पूरी कोशिच करी थी इस मामले कोशिच काफी नहीं है वादा किया सा तुमने दस मिन के अंदर ये केस सुल्टा दूँगा आपका बिटा घर पे होगा कहा गया है वो वादा सर मैं बस मारे बाने सुलने के लिए वक्त नहीं है मेरे पास अब चलो सारे अभी रवकी बेल करानी है बेल नहीं हो सकती सर इन फैक्ट सर मैं अभी पुली स्टेशन होकर आ रहा हूँ बहुत ही स्ट्रॉंग केस बनाए है उन्होंने आपके बेटे के खिलाफ सर अब कोई उमीद नहीं है क्या क्या कहा तुमने I'm sorry सर मैं अब इस केस में कुछ नहीं कर सकता हूँ तुम फिर यहां क्या कर रहे हो तुम तुमाह हो जो शंदर सिंग कुंडेचा राजस्थान के सबसे बड़ी मकील Get lost Out पुलीस गोल्डी को पुलीस ले गई मेरा गोल्डी इतनी मुसीबत में था और इतने दिनों आपने मुझे कुछ बताया तक ने एक बेटा तो खो चुकी हूँ आपकी जिद में अब दूसरा नहीं खोना चाहती नम्यंती मैं गोल्डी को कुछ नहीं होने दूँग कैसे आपकी आखरी उमीद तो चली गई बूफेर कर अब एक ही उमीद और है अगर आपके दिल में हमारे रिष्टे की जरा भी एहमियत है तो अपना एकार भूल कर पुला लीजिए उसको देखो अब मैं और चुप नहीं रहूंगी वो इस घर का बड़ा बेटा है मुसीबत के वक्त अपना ही खून काम आता है शायद एक बाप को अपने बेटे की जरुरत नहीं पर एक मा को है एक भाई को अपने बड़े भाई की है Abhinu चली जाओ यहां से Abhinu सुनो मैं तुम्से कोई बात करनानी चाहता हूं पर चली जाओ यहां से Abhinu तुम समझने की वज़े क्यो नहीं क्या चाहिए तुम्हें मेरा भरोता तोड़ने के बाद और क्या ची तुम्हें जाओ यहां अगर आपके दिल में हमारे रिष्टे की जरा भी एहिमियत है तो अपना इकार भूलकर पुला लीजे उसको वो इस घर का बड़ा बेटा है मुसीबत के वक्त अपना ही खून काम आता है मुसीबत के अपना आता है झाल झाल केड़ी पाठक क्या आप जैपुरा सकते हैं अगर आ सकते हो तो कली आ जाए है सुबह अगर यही तुम्हारा फैसला है तो अब मेरा फैसला सो आज के बाद ने घर तुम्हारा ने मेरा कारोबार और ना मेरा नाम नहीं रहे तुम करणवीर शिखावत के बेटे चले जाओ इस घर के दर्वा से हमेशा के लिए तुम्हारे लिए बंद है बारा साल क्यों नहीं आये खुट्टू मेरे बच्ची आगे है तुम्ह मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं बड़े बड़े लॉयर्स बड़े है मेरे पास मैं तो तुम्हे बुलाना भी नहीं चाहता था तुम्हारी माने गस्म दे दे अगर अब भी ना कहो कहना चाहो तो कह सकते हो मैं किसी और रायर को न्यूक्त कर दूंगा इस केस के लिए किस केस में? मेरे बेटे अभिनव को गतल के लजाम में घिरफतार किया गया है कब, क्यों, कहां, कैसे ये सब बताने का वक्त नहीं है मेरे पास अभिनव को टॉंक रोड पुलिस थाने में रखा गया है जाओ वहाँ जाकर उसे मिलो वो बता देगा रुको मुझे तुम्हारा ऐसान नहीं चाहिए तुम्हारी जो कुछ भी फीज बनती है मेरे पीए मिश्रा को बता देना सुनवाई से पहले तुम्हे पूरी रखम मिल जाएगी जो बन पड़े करो मुझे मेरा बेटा अभी नहीं आजाद चाहिए इकलोता है मेरा after all my only son रवीन्हेegश बयुम्हार बनती है करते है क्चिश बन्हार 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 क्षेम्हार क्षेम्हार बया मैं पास क्यों हूँ, मैंने कुछ नहीं शांत हो जावी मैं जिगो मेरी बात मेरे रोना बंद कर और शुरुवात से बता क्या क्या हुआ था बरका को आप जानते हैं ना मेरी मंगे था अभी छे मेने पहले हमारी सगाई हुई थी वो मा चाहती थे आपको मंगनी पे बुला लकिन पापा इसा बात है भूल जा, क्या हुआ था ये बता समझ में यारा ये सब कैसे हो गया मैं एक मेने के बाद मेरी उससे शादी होने वाले थी अभी पंदरा सिन पहले की बात है मैंने का कि फिल्म भी ले जाता हूँ उसने कहा कि नहीं मुझे अपने दोस्तों के साथ मैंने का ठीक है, मैं अपने दोस्तों के साथ कलब चला गया था और कलब में तेर होगी थी, रात को जब मैं लोट करा रहा था तो मैंने उसकी गाड़ी अमेरोट के बाहर देखे बर्खा की गाड़ी? बर्खा ने मुझसे चूट कहा था वो किसी आदमी के साथ थी पर उसका चेहरा मुझे ठीक से दिखाई नहीं दिया मैं टेंशन में आ गया था सोचा जाकि उसे कंफरंट करूँ लेकिन फिर सोचा एक और तरीका है, सच तक पहुँशने का बीवी का पीछा करना है? मंगेतर का हो जाएगा लेकिन अगर कुछ है तो तो मुझे प्रूफ चाहिए समझे? मिल जाएगा सर जी फुल प्रूफ मिल जाएगा भगवान करे आपका शक जूटा निकले क्या है कि तूटते हुए रिष्टों को देखने से मुझे बहुत दर्द होता है और फिर उसके छीक तीन दिन बाद आपका शक सही निकला क्या नम है इसका? बर्खा सौरी जगदीश खुलर नम है इसका जगदीश खुलर जी बहुत बड़ा अदमी है इस शेहर का डेप्यूटी मिंसिपल कमिशनर है बिल्डिंग के सारे प्रोजेक्ट्स वही करवा था अधा का है अपने अमर रोड पे गोलिमार मैदान के पास उसका बंगला है C-35 सर ये फोटो सर तुने कुलर के गर का पता क्यों मागा था गया था ता तुमा हाँ मैंने सोचा जाके खुलर की खेर लो लेकिन जब मैं पहुचा तो मुझे अखल आई कि पहले मुझे बर्खा को कंफरंट करना चाहिए उसे पूछना चाहिए पिकप द़ फॉन बर्खा कमाँ कमाँ पिकप द़ फॉन पिकप द़ फॉन व किसाद लगी होगी ना फीर उस रात मैं अपने दोस्त राहिल कखर चला गया उसे बर्खा के नंटी। की बारे में बताने के लिए बसकर यार कुल्डी बस कैसे करूँ मुझे तो का दिया उसमे मुझे जो उन से मार तूगा उसमे और क्या मिलेगा उसमे मैं तो कहता हूँ कि तू बहुत लगी है शादी से पहले ये सब पता चला छोड़ते बरका छोड़ते से तू यार छोड़ के सब उनलु का पठा संजाए क्या मुझे अभिनव शेखवत नाम है मेरा कोई भी मुझे दोका दिकनी जा सकता है और उस खुलर उस कमिशनर के तो मैं जान ले रूँगा गोली सुन तो क्या कबर देनी अब आप कहा हूँ सर जी क्या हूँ पुली सापको ढूंड रही है अभी थोड़ी दर पहले जग्दीश कुलर को किसी ने गोली मार दी वहां आपके खिलाब सबूद भी मिले क्या हूँ गोली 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 पापा, पुलीस थूल रही है मैं यू इडियट क्या सरूरत थी उस आद्मी के घर पे जाने की तुछे पता है ना मेरा और उसका है रब सुन तू कहा है राहिल के घर पे तो ठीक है वहाँ से दिगल और अजमेर पहुँच जा शुक्लाज जी के घस्राऊस में और किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि तू हाँ है जब तक मैं ये मामला सुलजा नहीं लेता और तू अजमेर जाने के लिए निकला है वो भी किसी को पता ना चले चीक है मैं सब कुछ समाल लूगा फिर दिल्ली से अजमेर अजमेर से जैपूर जैपूर से उदावपूर बस भागता रहा चिपता राइस कट लेके कहीं पकड़ा ना जाओ मुझे नहीं भागना सा लेकिन पापा के गहने पे मैं भाग गया और अब तो केस बिगड़ या ना भीया सब यही सोच रहे कि मैं खून करके भागओ भागओ भाई आप प्रीज मुझे बता लिए सेव में प्रीज क्योंकि सिर्फ आप यह जो मुझे पचा सकते हैं और बच्पन से आप यह नहीं मुझे पचा हैं यादे स्कूल में यह बारा है प्रिंसिपल मुझे पनिश किया था इस इस इल्जाम में की मैंने वाल पर कुछ लिखा था और तब आपने मुझे बचाया था यह साबित करके की वो लिखावाड मेरी नहीं थी मैं तब भी निर्टोश था और आज भी निर्टोश हूँ मा की साब कुछ नहीं होने दूँगा तुझे एक बाद बता प्रेंशिक्स के अनुसार कुलर की अत्या नौ बजे हुई नौ बजे तू पने दोस के साथ था ना क्या ना मसका रहें गान नौ से तक्रिवन ग्यारा बजे तक में वही था वही था वही था वही था शुर रहा हुआ जितनी जल्द हो सके जैपुरा जाए क्या अविनाओ का कहना कि उस रात वो मेरे घर पे था अम सॉरी पर यह जोट है उस रात में घर पे अकेले था अविनाओ आया था लेकिन शाम को छे बजे के करीम और आठ बजे तक तो वह निकल गया था आठ बजे पका आठ बजे क्योंकि जगदीश खुलर का मड़ नौ बजे हुआ था जी हाँ आठ बजे पर अबिनाब तो कुछ और ही कह रहा है देखिया मैं मानता हूँ अबिनाब मेरा दोस्त है हम कॉलेज में एक साथ पढ़ते रहे पर इसका मतलब यह नहीं है कि मैं उसे बचाने के लिए अपने आपको फसा दूँ कर दो बढूता है अब्लिख यंदेगा कर दोके लिए अब्लिख आपका अया की झाल को परल कॉ जी उस रात जब फ़हाब की हत्या हुई हम बाहर गेट पर ही थे और घडर के अंदर कौं था तुम्हारे साफ से कोई मिलने आया था जी साफ से मिलने एक आदमी आया था कहाँ जा रहे हैं रुकिये आप डासे अंदर नहीं जा सकते तुम्हारे साप नहीं बुलाया कि देख रहो माम लाग करोड़ का है कि समझेख नहीं कि चलो पर जड़ो कि अज़िए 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 हमारा सहाब कि हमारा हाथ कड़ गया अब तो यह कोई अब बेवकूब भी देख के बता सकता है कि हमारे सहाब को उसी लड़के ने मारा अधालत में छोड़ेंगे नहीं उसे सच-सच कहेंगे गया वो लड़का धाट्स बढ़े यह सब क्या हुआ रहा है मैं और अबिन्हों तो तीन मेने में शादी करने वाले थे और फिर यह सब यह सब आपको जख्धिश कुलर को मिलने से पहले सोचना चाहिए था पर मैं जख्धिश कुलर को नहीं चानती मैं उसे कभी मिली भी नहीं बरका जी आप, अबिनव ने एक जासूस रखा था लशकर सिंग लशकर सिंग ने ये कतन दिया है कि उसने एक नहीं अनेक बार आपको और कुलर साब को साथ में देखा है केवल इतना ही नहीं आप दोनों की कई तस्वीरे भी ली थी उसने जो अबिनव को दिखाई है जूट पोल रहा है लशकर सिंग मेरा कोई रिष्टा ने ये जगदिश को लर के साथ और पता ने अबिनव उसकी बात पर विश्वास भी क्यो कर रहा है मैंने सच में आज तक कभी अबिनों को दोका नहीं दिया है इस तरह दोनों आपके भाई को जूटा साबित कर देंगा अबर से जगदिश कुलर का वो सिक्योरिटी गार्ड उजागर से उसने तो अभी नव को आते वी दिखाया अंदर सेर इस केस में उसकी कभाई मेन है समझ में आ रहा है कि वा डिफेंस लोयर गुंडेचा ने क्यों अपने हाथ दो ली इस केस से गुड़ू जी मा आग्या तू जी मा सारे कभा सारे सबूत मेरे भाई के विरूत है वो जासूस लशकर सिंग जिसने तस्वीरे कीची थी उसका पता चला हाँ समय महा गया था और उसके ऑफिस पर ताला लगा हुआ था कैसी केस की सुनवाई है वो इतना एहम गावाद अलाभ ऑभाता है कैस कैसा चल रहा है चल रहा है तो चिंता वदकर आए आजए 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 तो चिंता माद आए यह मिरा आप साहयक है वरुग नावस्ती जीता रहे लोग जाए ठीटे तक और बैट बैट असिस्टन्ट तो इसका खयाल रखा करो यह खाने पीने के बारे में इतनी बच्सलूकी करता है देखो, कितना दुबला हो गया है कौन खया रखेगा मेरा यह किसी बाते कर रही है माँ अबसे अगर मैं दुबला हो गया हूँ तो यह क्या है फिर इसकी टांगें देखो माजीश की तीलिया जैसी है कमान सब अपनी बेटे को इस तरह कैसे बुला सकते तुम्हारे कहने पर मैंने उसे यहां बुलाया इसलिए यह मत बानना कि मैं हर चीज तुम्हारे कहने पर ही करूँगा समझी सो सुनाया कि अभिनव के पक्ष में गवाओं को ढूनने में आपको दिक्कते हो रही उन गवाँ से कहो कि अपना मूँ खोले चाहे उतनी रकम मैं उसमें भर सकता हूँ लेकिन अदालत में अभिनव का साथ दें कैदना उन से पाटक अभिनव का वकील हूँ है कोई दलाल नहीं जो गवाओं के साथ सौदे बाजी करता पर हूँ अभी तक नहीं बदले अभी नहीं बदले अगर ये जानते हो तो ये भी जानते होंगे कि मुझे जो चाहिए वो पाने के लिए मैं कोई भी हद तक जा सकता हूँ और इस केस में मुझे चाहिए अभिनव की रिहाई किसी भी किवद पर हरी मेरी या किसी और के है बोटी, be comfortable से रिक बात हो चूँ आपके फादर का साने में शेखावत और आपका पाठक पाठक मेरी मा का उपनाम है वरुन शेखावत नाम से तो मेरे पिदाजी मुझे वंचित कर चुके क्यों सर्थ बढ़ी लंबी राम कहानी है सुनाओंगा किसी ते इस समय पुरा ध्यान केस पर लगाने पड़ेगा इस केस में जो ब्रॉसेक्यूटर है वो भी आज तक कोई केस नहीं हा रहा पर में द्रदेश आई मिलोड, उन्नीस जन्वरी राट ठीक नव बजे मिस्टर अभीनव शिखावत गुष्से में और नशे में चूर होकर शहर के डेप्यूटी मुन्सिपल कमिशनर जग्दी स्कुलर के बंगलो पर पहुंचे जिनका इनके फ्योन से के साथ अफैर था जिसका बदला लेने के लिए ये अपनी लाइसेंस रिवाल्वाल कॉल्ट एम वन नाइन डबल वन लेकर गए अब उजागर सिंग उस रात खुलर साथ के बंगलो के बार तुम ही थे और तुमने इस आदमी को उनको मार कर बाहर जाते हुई देखा पता नहीं साथ पता नहीं वो कहना साथ उस समय तो मैं डूटी पर ही नहीं था मैं तो घर गिये था खाना खाने के लिए order order लेकिन उजागर सेंक तुम हीने हमको बताया था कि तुमे तुमने इस आजमी को पहले बाहर से अंदर जाते हुए धर और अंदर से बाहर जाते हुए देखा नहीं साफ मैंने ऐसा नहीं बोला नहीं नहीं पताना ही घर के अंदर आया और किसमेरे साज अ乾yn उन्गवा से कहो कि अपना मूँ खोले चाहे उतनी रखम मैं उसमें भर सकता हूँ अफरी गो नूमरी करो मैं मिस्टर अभीनव के दोस्त राहिल खान को बुलाना चाहूंगा इजाज़त है वाओ राहिल चप बोले तो इसे अभीनव तुमारे साथ था वो भी नशे में चूर फिर उसना अपने पिस्टल उठाई और कहा कि वो जगदिश कुलर के घर जा रहा है उसे मारने यहीं कहाता ना बोलो बोलो जी ने अभीनव ने जो बयान पुलीस को दिया था वही सच है उस रात अभीनव मेरे साथ शाम साथ बजे से तकरीबन रात ग्यारा बजे तक था और मिश्टर कुलर की मौत नौ बजे हुई तो जाहिर है अभीनव बेकुसूर है और उसकी बेगुनाई का सबसे बड़ा गवा मैं हूँ मिलोड शूं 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 चालीस हो रहा हुजा बजू आलो को पुता ना बया यह लोग अपना बयान बदल रहे हैं पुलीस के सामने वांदो नहीं वांदो नहीं मैं थाबित करके रहूंगा कि खून अभीनव नहीं किया है कि अहां हाँ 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 मिस्टर अभीनव इन गोलियों को तो पैचान दे हूं गया चीनी नहीं बिस्टर अभीनव यह दोनों 45 कलीबर की गोलिया है और बैलेस्टिक रिपोर्ट के हिसाब से इनी गोली के वज़े से मिस्टर की मौत हुई है और वो चली है एक कॉल्ट M1911 गन से बिसे आपके पास भी गन है न वो कांसी है हो हो है कॉल्ट M1911 लेकिन लाइसंस है पापके नाम यानि की वही गन नहीं या देसाई साहब वही गन नहीं वैसी ही गन जैपूर में 1426 लोगों के पास उसी मेक उसी मोडल का गन है M1911 मिस्टर केडी मुझे पूरा यकीन है कि वह 1426 लोगों की गन उनके पास ही होगी वैसापकी गन का है पुलीस ने इन्यवेस्टिकेशन के वक्त आपके पास मांगी थी ऐसे चीवो goose मने कमरे में रखे दी लेकिन खोगई क्या गास उस्टिट खोगई खोगई जी सुना विष्टे केडी खो गई जट आप सुना आपने खो गई गन समझ में नहीं आता है कि गने की रुमाल खो गई वो भी इतना बड़ा इल्जाम लगने के बाद चलो कोई बात नहीं है एक और बात पुछता हूँ उस दिन शाम को जब आप अपने दोस्त राहिल खान के साथ थे तब आपने कौन से कपड़े पहने थे जी मैंने एक वाइट टीशिट और ब्लू डेनिम्स पहने थे वाइट टीशिट तो वो वाइट टीशिट कहा है पुलिशना आई थिंग आपके पास वो भी मांगी दी ना ची वो वो भी खो गई है यह भी खो गई जट साथ यानि कि मौकाय वार्दाच से सबूत खो गए आए अबजेक्ट एर और अबिनव की गन और उसका टीशिट इ ही हुए कोई बात निए केडी साथ जट साथ हम कुछ और स्थापित करते हैं अब अब यह क्या है यह बटन पुलीस को मिंट्र कुलर की लाश के पास से मिला था यह आपी खाव बटन है ना यह बटन मेरे पापा के कोट का है पापा के कोट का साइलेंट्स मतलब तुमने अपने पापा का कोट पहना था जी हाँ नहीं जी नहीं तो फिर ही ये बटन वहाँ कैसे पहुचा वो मैं बटा सकता हूँ आपको जो कुछ कहना है कटगड़े में आकर कहिए सर महारो नाम रजिंदर सीग टौक है मैं भी शहर के बड़े बिल्डरों में से एक हूँ मिस्टर शेखावत की तरफ आप रोख्षद ना जानते हूँ अब इनाव से कहीं पहले मिस्टर जगदीश खुलर को मिस्टर शेखावत जानते है दरसल मिस्टर जगदीश खुलर मिस्टर शेखावत के लिए एक ऐसा जहरीला काट्टा थे जिसका निकारना इंड के लिए बहुत जरूरी था अच्छा पांक साथ थोड़ा थोड़ा खुल के बताई है सर जो तवार में चारसो एकड़ का एक प्लाट इन्होंने खरीदा था गॉल्फ कॉंपलेक्स बनाने के लिए पर मिस्टर जगदीश खुलर को उसके कागजों में कुछ गड़बडी नजर आई तो उन्होंने उस पर रोक लगा दी मुझे अच्छी तरह याद है कि एक बार मैं मिस्टर कुलर से मिले उनके दफ्तर गया था तो मने देखा कि मेरे कॉंपलेक्स के प्लान्स पास ना करने का मतलब क्योंकि इस जमीन पर डिस्प्यूट चल रहा है और आपने इस जमीन को गहर कानूनी तरीके से हासिल किया है सबोत दीजे मुझे सबोत करोडों रुपे लगे हैं मेरे इस प्रोजेक्ट के पीछे अगर ये प्रोजेक्ट नहीं हुआ तो चो नुकसार होगा वो मैं सही नहीं पाऊंगा ये मेरा प्रॉब्लम नहीं है अब इसे भी आप जा सकते है मेरी दूसरी मीटिंग मिस्टर टॉंग के साथ है ओ अब समझ में आ रहा है कि मरा प्लान पास क्यों नहीं हो रहा कट चाहिए तुम्हे बोलो कितने पैसे दे रहा है मों तुम्हे उससे ज्यादा में जुआ दूँगा मैं मिस्टर शेकावस्ट आई सेट लीव देखो खुलर करोड़ रुपे फॉर्श नगाया है मैने इस प्रोजेक्तiver और ये प्रोजेक्त किसी भी कीमत फे होंके रहेगा मेरे होते हुए येश प्रोजेक्त कभी नहीं बन सकता ठीक कहरो तुम्हारे होते हुए यह प्रोजेक्ट नहीं हो सब्दान लेकिन अब देखना ये है कि तुम कब तक होते हो आई ये मिस्स टॉंग मैथी है हाँ अवे बराबर समझायो इसका मतलब ये एक ही बाप और बेटे दोनों की एक ही आत्मी के साथ दुश्मान ही थी है ने मतलब एक की पर्सनल और दूसरी की प्रोफेशनल समझायो केस बद्दो बराबर समझाईगा हो ये खून पर्सनल वज़े से नहीं प्रोफेशनल वज़े से खून हुआ है और इसका ये केस है ये ये खून पर्सनल वज़े से नहीं प्रोफेशनल वज़े से खून हुआ है और इसका ये केस है है जिए कि समझाई जैसे बापा बद्दू बराबर समझाई जैसे योर अनर क्या है कि वो बर्खा को इधर बुलाओंगा ना ये जो अभी अभी नव की मंगेतर है तो सब कुछ समझ में आ जाएगा बुलाओं इजाज़त है आ तो बर्खा जी आपके पती का पना सॉरी सॉरी आपके मंगेतर ने देखो ऐसे बुरा नहीं लगाने का लेकिन उनका कहना ये है कि आपके और मिस्टर जगदीश के बीच में कुछ ऐसा चल रहा था तो क्या वात सची है नहीं बिलकुल सच नहीं मैं जगदीश खुलर को जानती नहीं हूँ मैं आज तक कभी मिली नहीं और देखा भी नहीं उन्हें जूट बोले यह है मेरे पास सबूत है का है का है सबूत का है दिखाओ बर्खा पर नज़र रखने के लिए मैंने एक जासू सायर किया था लशकर सिंग उसने खुलर और अब बर्खा की कई सारी तस्विर कीचिए अच्छा तो यह लशकर सिंग कहा है भाई अभी यह मत बोलना कि वो भी गन और टीशिट की तरह गायव हो गया है ओडर ओडर वो आपके परांच में क्या बोलते हैं देशाई साहब दिरा शान्ती राखो नहीं हाँ सबत हो तस्वीर कहा है वो तस्वीर कर तो को मेरे पास यह लशकर सिंग के कौन से दिलांग पर यह चित्रली गए थे अच्छी तरह से अच्छी तरह से आदे नाइन्थ टेंट और लेवन जैनुएर जब बर्खाने जूट बोला था कि वो अन्कल से में अगरा थे आगरा थे यहीं जापूर में ती ने आशिक के साथ था नहीं अबी ना उन दिनों में अगरा मेही थी तरह था थारिह को हम ताजमेल दिखने बागते है सुժ मेरे फोन में देखे आखे जाओ अच्छा का फोर्टो दिखाओ अच्छा थाजिए कता इन्हें पूरे परिवार के साथ आगरा में ती तो उसलिख औज गए पूर मैं कै तुम्हारा जासु जूट तो नहीं बोल रहा था जूट तुम्हारा भाई बोल रहा है कोई जासुशी का केस नहीं है कोई अफेर नहीं है अभी ना उस शेखावत की कहानी महज एक डिस्रेक्शन है असल केस से मिस्टर जदिश कुलर के साथ तुम्हारे भाई का नहीं तुम था इनका वो 400 करोड की जमीन के लिए मिस्टर देशाई आप टॉंग के कथन के आधार पर मिस्टर शेखावत को इस केस में नहीं घसीच सकते हैं अच्छा तो ही सर इस बटन के बूते पर तो मैं चोड़ सकता हूं ना के लांच चलनों का कोई प्रहाण फ्रेंग आपके बास कैं आप कबसे मिस्टर शेखावत के ब्रस्ताचार से अंजान बनने लगें मीस्टर बाठल में ये आपके पिता है कि इंद्स या अदालत है कि आधालत में मेरे लिए कोई पिता नहीं कोई भाई नहीं केवल मुवक्किल है अदालत तो मिस्टर केडी पाटक मैं आपको याद दिला दूँ कि तकरीबन बारा साल पहले अपनी केरियर का सबसे बड़ा और पहला केस आपने इसी अदालत में लड़ा था याद है ना आपको अच्छा अब यह बताईए कि वो कौन सा केस का यह些एविक देखिये केडी सáब उस केस केडी से कोई संबद संबंद क्यूं नहीं है केडी साब बिल्कुल संबढ़ है अब यह बताईए कि किसके वीड़ अक्य सों दाइए बताई acontecer करproduct कि मिसटर केड़ी पाठक अपने जिन्दगी का इतना बड़ा केस वो भी अपने बाप के विरू था क्यों बताईए ना क्यों अगर आप कत्रा रहे तो मैं बता रहूँ राजस्थान का सबसे सेंशेशनल केस जो एक बेटा अपने पिता के प्रस्टाजार से परदा हटाने के लिए लड़ रहा था जो उन्होंने किया केस जित कर उस वक्त वो आदमी तुमारे लिए प्रस्ट था तो आज ही अचाना धर तुमातमा कैसे बन गया मिस्टर के डी पाकर क्यों गंटी बजगाई क्यों गंटी बजगाई तकरीबन बारा साल पहले मिस्टर केडी पाठक अपने जिन्दगी का इतना बड़ा केस वो भी अपने बाप के विरू था राजस्थान का सबसे सेंसेशनल केस जो एक बेटा अपने पिता के प्रस्टाजार से परदा हटाने के लिए लड़ रहा था उस वक्त वो आदमी तुम्हारे लिए प्रस्ट था तो आज ही अचाना धर्मात्मा कैसे बन गया मिस्टर केडी पाठक क्या सोचा था तुम्हारे बारा साल पहले जो कीचर तुमने मुझ पे उचाला था उसके दाग धुल गए होंगे नहीं मिस्टर केडी पाठक वो कीचर आज भी मुझ पे उचाला जा रहा है तुम्हारी उस भूल ने आज फिर से मेरा सर चुगा दिया इस अदालत में भूल मेरी नहीं आपके थी और आप ये बात अच्छी तरह जन दे शलो मान देते हैं कि उस केस में दोश मेरा था था दोश मेरा लेकिन इस केस में नहीं इस केस में भी दोशी आप ही है अच्छा वो कैसे प्राहिल रोजागर ने अपना बयान किसकी कहने पर बतला आपके दोश देने पर आपके रुपए की लालच से हाँ मैंने पैसे दिये थे उनका बयान बदलने के लिए लेकिन वो रिश्वत दी गई थी सच बोलने के लिए चूट बोलने के लिए नहीं सच हाँ सच वो सच कि तुम्हारा भाई निर्दोश है नहीं क्या खून उसने उस खुल लरका लेकिन अब भी अगर तुम्हें अपने खून से ज्यादा औरों पे भरुसा है तो छोड़ दो ये केस मैं ये केस नहीं छोड़ूगा मैंने अपनी मा को वचन दिया है कि अपने भाई को निर्दोश साबित करके उसे घर ले कर जाओगा सुमीट मिस्टर बाड़क मत्रोश साथि जाओज दूए भाई भर दोचु अपने पत्ता जाओड़ साथ लेकिन के अज़ बाड़ूड़ दूखिा लेकिन प्रूजकोंगा अपने प्रूंद प्रूदूड़ कर दो चानल मैंने अज़ वचिए रप्रवाश टोच्णल किन दूबड़ूड़।